हलो गईज आप सभी का स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल पर आज हम कुकिंग करने वाले हैं तो कुकिंग में किछडी बनाना है मुझे और वेज हमने कट कर लिया है बंदगोवी और दो चार आलू और तीन लोगों के लिए हैं पर हमने लसुन अद्रग का फेस्ट लिय लेंगे उसमें डालेंगे प्याज और मिर्चा तो थोड़ा से ग्रम होने देते हैं इसके बाद हम मिर्चा को डालेंगे और अच्छी तरह से भुन लेते हैं इसको और तोड़ा सा मिर्चा और फ्याज पक जाने के बाद हम इसमें डालेंगे बंदगोवी का कट पीस और आलू दो चार आलू अब इसको हम कर्चुल चलाएंगे कुछ देर तक और यूहीं कर्चुल चलाते रहेंगे कुछ देर तक जब तक कि पकना जाए हमने यहां पर रखाए तीन लोगों के लिए चावल और बेज या निशक सबजियों से किचड़ी हर परकार का बनाया जा सकता है सो हम यहां पर दाल भी थोड़ा सा एड़ कर देंगे अब हम यहां पर मसाला एड़ करने वाले हैं इतने भी हैं हमारे पास मजुदता जीरा और यहां पर हो गया मिर्चा और यहां पर सामर का पॉर्डर और यहां पर हल्दी और हम इसको पुड़ा भूं लेते हैं और टमाटर भी हम ने त्ड़ाव सा पकने के बाद टमाटर भी डाल दिया और इसको ढग के रखते हैं जब तक कि टीक से पकना जाए ठमाटर और इसके बाद हम एड़ करेंगे यहां पर चावल इसके बाद हम चावल एड़ करने वाले हैं हमने चावल एड़ कर दिया है अब यहां पर हम कुछ देर तक सुका-सुका जब तक सुक ना जाए अच्छी तरह से यहीं कर्चुल चलाते रहेंगे तो उसके बाद हम डालेंगे पानी पानी हमें ज्यादा नहीं डालना है नहीं तो हमारा जो किछडी है वो पुरा ही गिला हो जाएगा यानी दाना दाना टाइप ज्यादा भी हमें पकाना नहीं है हम मेडियम साइज में पाने डालेंगे अब वेट करेंगे तो किछडी को पकाने के लिए कम सकम हमें 45 मिनिट्स मिनिट्स लगे हैं हमने यहां वेडियो को यहां पर बॉइस होवर कर रहा हूं सो थर्टी मिनिट्स 35 मिनिट्स होने के वास इस तरह का कलर आने लगा है तो पुचित दिर में हमारा किछडी जो है पुरी तरह सा पक जाएगा हमने यहां पर स्वादनुसार नमक डाला है अब लोग देख सकते हैं लगबग रेडी होने को है यह बहुत ही सदारन बिर्यानी है जो हम डेली का खाना खाते खाते अगर बॉरिंग हो जाते हैं तो सिंपल प्रोसेस में हम लोग किछडी बना सकते हैं जो कि इसका स्वाद भी लग होता है तो हमने यहां पर टेस्ट करके भी देखा कपी स्वाद था तो आज का वीडियो यहां पर समुपत होता है बहुत बहुत दन्यावाद